सो हेलो दोस्तों, की हाल चाल है? उम्मीद है आप अच्छे होंगे। लेकर हाजिर आपके लिए एक और इम्पोर्टेंट वीडियो। दोस्तों आज हम रिव्यू देने वाले हैं Indian Navy double A S S R अगस्त दो हज़ार इक्कीस वाले बैच का। आज आपके एग्जाम सेंटर पर क्या क्या हुआ सबको जानकारी इस वीडियो में देंगे। तो ये वीडियो उन भाइयों के लिए इंपॉर्टेंट है जिन भाइयों का इंडियन नेवी का एग्ज़ाम है। तो आप अपने एग्ज़ाम से पहले इस वीडियो को देख लेना, इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए रहने वाला है। हो सके तो इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर नए हो पहली बार आए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों इन भाई ने अपना एग्ज़ाम रिव्यू हमें शेयर करा, चलो हम आपको बताते हैं इनके एग्ज़ाम सेंटर पर क्या क्या हुआ है। तो इनका एग्ज़ाम सेंटर गया था देहरादून और इन्होंने रिव्यू दिया 7 जुलाई 2021 का, यानी कि आज का। रिपोर्टिंग कब थी इनकी? सुबह 7 बजे। ठीक, आगे बात करते हैं कितने रिपोर्ट किए थे एग्ज़ाम सेंटर पर। इन वाले बैच में 61 बच्चे दोस्तों रिपोर्ट किए गए थे, यानी कि इतने बच्चों की रिपोर्टिंग हुई थी 61 बच्चों की। आगे बात करते हैं हम, जिसमें कि पीएफटी में 16 बच्चे आउट कर दिए गए। आप देख सकते हैं दोस्तों 16 बच्चे आउट कर दिए गए पीएफटी में। आगे देखते हैं हम, डॉक्यूमेंट में दोस्तों 2 बच्चे आउट किए गए, या तो कोविड की रिपोर्ट की वजह से या उनके पास पर्याप्त डॉक्यूमेंट नहीं होंगे, तो आपको सही डॉक्यूमेंट लेके जाने होंगे अपने एग्ज़ाम सेंटर पर। तो 2 बच्चे आउट कर दिए गए हैं आज। आगे बात करते हैं हम, अच्छा है भाई, और पीएफटी में क्या क्या हुआ। रिपोर्टिंग ज़्यादा की थी, 61 बच्चे आए थे, पहले रनिंग हुई, फिर स्क्वाट अप्स हुए, फिर पुशअप्स हुए। और आपको बता दें पूरा टाइम आपको दिया जा रहा है, यानी कि 1.6 किलोमीटर रनिंग आपको 7 मिनट में कंप्लीट करनी है। ठीक, तो पूरा टाइम आपको मिल रहा है, लेकिन रनिंग आपकी इजी हो रही है, आपको रुकने का मौका नहीं दिया जा रहा है, यानी कि लगातार आपको रनिंग करनी है, 7 मिनट में कंप्लीट करनी है 1.6 किलोमीटर रनिंग। और जैसे ही रुके आपको सीधा बाहर कर दिया जाएगा, इस बात का ध्यान रखना। आगे बात करते हैं, रनिंग हुई है पहले, और पुशअप्स 2-3 सेकंड होल्ड करा रहे हैं दोस्तों पुशअप्स में। और पुशअप्स कितनी हुई हैं आपको बता दें, 1 मिनट मेरे भाई दोस्तों 10 आपकी पुशअप्स हुई हैं। आगे बात करते हैं पुशअप्स में कितने बच्चे आउट किए गए, 3 बच्चे दोस्तों पुशअप्स में आउट कर दिए गए। एक ग्रुप बनता है 15 बच्चों का, उसमें से 3 बच्चे आउट कर दिए गए थे, निकाल दिए गए थे। आगे बात करते हैं उठक बैठक। दोस्तों 20 आपकी उठक बैठक हुई थी, और उठक बैठक कैसे हुई थी, दोनों हाथ आपके फेस के आगे और मिले होने चाहिए और पूरा दंड करवा रहे थे। तो 20 आपकी उठक बैठक हुई हैं और सही बच्चे पास कर दिए गए। ठीक है, तो इन्होंने कहा है कि हमारे बैच में सही बच्चे पास हो गए थे, बाकी को पता नहीं। आगे बात करते हैं हम, फिर हमने पूछा था ओवरऑल पीएफटी आउट बच्चे कितने हैं, उन्होंने कहा था 16 और 61 बच्चों की रिपोर्टिंग हुई थी, 16 बच्चे आउट कर दिए गए थे, यानी कि 30% बच्चे निकाल दिए गए थे। आगे बात करते हैं हम, और हाँ दोस्तों, आपका रिटन एग्ज़ाम हो रहा है। हमने पूछा था इन भाई से कि Indian Navy Exam Centre पर आपका एग्ज़ाम कराया गया था या नहीं, तो इन्होंने कहा है कि एग्ज़ाम हो रहा है लेकिन टाइम बहुत कम पड़ रहा है ओ एम आर फिल करने के लिए। लेकिन दोस्तों एक घंटा आपको मिल रहा है और एग्ज़ाम पैटर्न बिल्कुल सेम टू सेम है, जैसे ऑनलाइन आपका एग्ज़ाम होता था navy double A S S R का, तो ऑफलाइन एग्ज़ाम में भी दोस्तों एग्ज़ाम पैटर्न बिल्कुल सेम टू सेम दिया है। पच्चीस नंबर की मैथ, पच्चीस नंबर की जी के, पच्चीस नंबर की इंग्लिश, पच्चीस नंबर की फिजिक्स। ठीक, आगे बात करते हैं हम। दोस्तों इन्होंने कहा है कि टाइम की कमी की वजह से हमें क्वेश्चन गैस करने पड़े थे लास्ट टाइम में, तो पूरे क्वेश्चन अटैम्प्ट नहीं कर पाई है। आगे बात करते हैं हम, मैथ थोड़ा हाई था बस। दोस्तों टाइम की कमी कह सकते हैं, क्योंकि टाइम की कमी होगी तो दोस्तों मैथ के क्वेश्चन सॉल्व भी नहीं कर पाएंगे और मैथ थोड़ा हाई लगेगा ही। ठीक है, ये तो आप समझदार हो। तो इनके एग्ज़ाम पर दोस्तों मैथ थोड़ा टफ आया, तो आपको तैयारी करनी है अच्छे से मैथ की। आगे बात करते हैं, साइंस में दोस्तों मिक्स था और एक घंटे से ज़्यादा आपको टाइम नहीं दिया गया था बिल्कुल भी, तो खाली आपको एक घंटा मिलेगा, जितना कर सकते हो कर लेना। ठीक, आगे बात करते हैं हम, रनिंग में दोस्तों आपको बिल्कुल भी रुकना नहीं है। 1.6 किलोमीटर आपकी रनिंग हो रही है और पूरा टाइम आपको दिया जा रहा है सात मिनट। और रनिंग के टाइम आप रुकते हो ज़रा सा भी तो आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, इस बात का ध्यान रखना। तो रनिंग आपकी इजी हो रही है, वैसे देखा जाए तो पूरा टाइम आपको दिया जा रहा है। आगे बात करते हैं हम, रिटन एग्जाम का दोस्तों रिजल्ट इनका दिया नहीं गया है, खाली इनका पीएफटी और रिटन एग्जाम हुआ था और उसके बाद दोस्तों इनको भेज दिया गया था। ठीक, आगे बात करते हैं हम, पहले दोस्तों इनका एग्ज़ाम हुआ था, उसके बाद पीएफटी हुआ था और मेरिट लिस्ट इनकी तीस तारीख को आएगी, यानी कि तीस जुलाई को आएगी, इनसे कह दिया गया है। तो रिजल्ट इनका घोषित नहीं किया गया था उस दिन, तो तीस तारीख को इनको वेट करना होगा। तीस जुलाई 2021 को मेरिट आने वाली है navy double A S S R अगर 2021 वाले बैच की। तो जिन भाइयों का एग्जाम है प्लीज़ आप उन तक इस वीडियो को पहुंचा देना, शेयर कर देना, उनको बता देना कि तीस जुलाई को आपकी मेरिट लिस्ट आएगी और रिजल्ट उस दिन घोषित नहीं किया जाएगा जिस दिन आपका रिटन एग्जाम होने वाला है। ठीक है, आगे बात करते हैं एग्जाम लेवल कैसा था। मीडियम इनका एग्जाम लेवल था, ज़्यादा इजी भी नहीं कह सकते, ज़्यादा हार्ड नहीं कह सकते, तो मीडियम लेवल का इनका एग्जाम आया था। पीएफटी दोस्तों इनका नॉर्मल हो रहा है। और आगे देखते हैं हम, बच्चे बस रनिंग में रुके नहीं और मेडिकल दोस्तों इनका नहीं हुआ है। आपको हम पहले बता देते हैं मेडिकल कब होगा, वो होगा फाइनल में I N H Chilka में। तो मेडिकल आपका नहीं हुआ है, आपका एग्ज़ाम हुआ सबसे पहले, फिर आपका पीएफटी हुआ है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। ठीक है, और दोस्तों इंपॉर्टेंट बात ध्यान दीजिए, इन भाई ने हमें बताई है पुशअप्स में जो इंडियन नेवी वाले पोजीशन बोले उस पोजीशन में आपको पुशअप्स लगानी है और पुशअप्स में दो तीन सेकंड होल्ड करा रहे हैं, दस पुशअप्स आपका हो रहा है। आगे बात करते हैं मेडिकल दोस्तों आपका नहीं हो रहा है, डायरेक्ट I N H Chilka में दोस्तों आपका मेडिकल होगा, हम आपको बता चुके हैं, और तीस जुलाई को आपकी मेरिट आएगी। आगे बात करते हैं हम, इनके वाले बैच में दोस्तों कोविड की रिपोर्ट में कोई बच्चे लिखा लेने गए और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका हुआ है। डॉक्यूमेंट को लेकर हमने वीडियो बना दिया, यदि आपने देखा नहीं तो चैनल पर जाकर देख लेना, इंपॉर्टेंट है एग्ज़ाम देने से पहले आपको एग्ज़ाम सेंटर पर कौन कौन डॉक्यूमेंट लेकर जाने होंगे, कौन चेक होने वाले हैं। तो हालांकि हमने इसके ऊपर वीडियो बना दिया, जाकर देख लेना। तो ये बात हम आपको बता चुके हैं। आगे बात करते हैं दोस्तों, इतना ही था, इन्होंने बता दिया सब कुछ। और डॉक्यूमेंट दोस्तों बारहवीं की मार्कशीट, दसवीं की मार्कशीट आपको लेकर जानी होगी, Aadhaar card, domicile certificate, Covid की रिपोर्ट और अपना एडमिट कार्ड लेकर जाना है। बाकी आप वीडियो देख लेना, उससे भी आपको अकॉर्डिंग पता चल जाएगा। एक आध दो डॉक्यूमेंट और छूट गया होगा तो उससे क्लियर हो जाएगा। तो आज आपके एग्ज़ाम सेंटर पर ये सब हुआ है, बाकी सब कुछ नॉर्मल हो रहा है, आपका पीएफटी भी नॉर्मल हो रहा है। कुल मिलाकर सौ में से सौ परसेंट बच्चों में से तीस परसेंट बच्चे आउट हो रहे हैं, ठीक है, सत्तर परसेंट बच्चों को पास किया जा रहा है। तो आज दोस्तों एग्ज़ाम सेंटर पर ये सब हुआ, हमने आपको बता दिया। बाकी आप नीचे कमेंट करके बता देना जिन भाइयों का एग्ज़ाम हो चुका है। और दोस्तों यदि आप अपना रिव्यू देना चाहते हैं तो आप टेलीग्राम पर आ जाना, Gee Study के नाम से टेलीग्राम अकाउंट है, ज्वाइन कर लेना। पल पल की जानकारी हम आपको देते रहते हैं और अपना रिव्यू दे सकते हैं हमें टेलीग्राम पर, लिंक आपको नीचे मिल जाएगा नहीं तो। तो आज की वीडियो में इतना ही था। अब जो भी आपका सवाल हो, कुछ पूछना हो तो नीचे कमेंट कर देना, वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना और हाँ दोस्तों इस वीडियो को शेयर कर देना, उन तक पहुंचा देना जिन्हों का Indian Navy का एग्ज़ाम है। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, आप तैयारी करते रहो, अपना ख्याल रखना, चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाना। जय हिंद, जय भारत।